Jai Hind friends, welcome back to our YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे priming and foaming in boilers, इनके क्या कॉजेज होते हैं, कैसे इनसे इनको प्रिवेंट किया जा सकता है या फिर इनका क्या इफेक्ट्स होता है। ठीक है, सारी बातें हम लोग बिल्कुल बेसिक से करेंगे, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखें। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं फ्रेंड्स प्राइमिंग और फोमिंग आखिर में होती क्या है। फ्रेंड्स, प्राइमिंग में क्या होता है, जब हम लोग मानो ये मेरा बॉयलर था, ठीक है, इस बॉयलर के अंदर वाटर है, इसका हीट हो रहा है, तो ये स्टीम है यहाँ पर, ठीक है, ये स्टीम है। तो क्या होगा फ्रेंड्स प्राइमिंग के अंदर, प्राइमिंग क्या होता है कि जब हमने वाटर को बॉयलर के अंदर हीट किया तो वो इवोपरेशन होगा, इवोपरेशन होगा उसका मतलब स्टीम में कन्वर्ट होगा। अब जब वाटर स्टीम में कन्वर्ट होगा तो स्टीम के साथ में कुछ वाटर ड्रॉपलेट्स भी वो लेके चली जाती है स्टीम, उस प्रोसेस को नाम दिया गया है क्या, प्राइमिंग। ठीक है, देखो यहाँ पर मैं लिख के लाया हूँ जिससे कि और अच्छे से आपको क्लियर हो व्हाट इज प्राइमिंग। तो प्राइमिंग की सिंपल सी डेफिनेशन है कि जब boiler is steaming rapidly, particles of liquid water are carried with the steam, this process of wet steam formation is known as priming. Simple सी भाषा में कि जब हम बॉयलर के अंदर वाटर को गर्म करेंगे जिससे कि वो स्टीम में कन्वर्ट होता है, अब स्टीम बॉयलर से बाहर जाएगा किस पर्टिकुलर पॉइंट से, तो उस स्टीम के साथ साथ कुछ वाटर के जो लिक्विड है, लिक्विड ड्रॉपलेट्स भी उसके साथ चले जाते हैं, जिससे कि वहां पर जो स्टीम है वो वेट हो जाए। और इस पूरी प्रोसेस को क्या कहते हैं, the process of wet steam formation is known as priming. समझ गए? ठीक है, कोई भी यहाँ पर रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल सी भाषा में हमने एक्सप्लेन किया आपको कि जो स्टीम है, स्टीम के साथ कुछ पानी चला जाता है और उस प्रोसेस जिससे कि पानी उसकी स्टीम के साथ जा रहा है उसी को प्राइमिंग कहते हैं। ठीक है, आगे बात करें क्या क्या रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से प्राइमिंग हमको देखने को मिलती है। तो friends, high level of dissolved solids, जो हमारा वाटर रहेगा that is boiler feed water, जो कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है कि फीड वाटर के अंदर क्या रहेंगे, डिसॉल्व्ड सॉलिड्स होंगे, जैसे कि मान लो कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, ये सॉल्ट्स हमारे इसके अंदर प्रेजेंट्स हो सकते हैं। ठीक है, उसकी वजह से हमको क्या देखने को मिलेगा, प्राइमिंग। या फिर हाई स्टीम वेलोसिटी, स्टीम की वेलोसिटी बहुत ज्यादा अगर रहेगी तो उसकी, उसके साथ वजह से भी प्राइमिंग देखने को मिलती है। या फिर बोले सडन बॉइलिंग, बॉयलर जो है, बॉयलर के अंदर एकदम से आपने हीट जो है उसको बढ़ा दिया, डेट इज हीटिंग वहां पर बढ़ा दिया, तो उसकी वजह से सडन बॉइलिंग होगा वाटर का, तो उसके वजह से भी प्राइमिंग हो सकती है। ठीक है, फिर इम्प्रॉपर बॉयलर डिजाइन, बॉयलर की अगर प्रॉपर तरीके से डिजाइन नहीं हुआ है बॉयलर तो उसकी वजह से भी प्राइमिंग होता है। ठीक है, next sudden increase in the steam production, अगर आपको क्या करेंगे, स्टीम प्रोडक्शन में भी इंक्रीज हो रहा है तो उसकी वजह से भी यहाँ पर प्राइमिंग देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये सारे हमारे कॉजेस थे किसके, प्राइमिंग के। तो मैंने आपको अभी तक बताया कि प्राइमिंग क्या होती है, फिर हमने बात करी क्या क्या कॉजेस होते हैं प्राइमिंग के। अब हम बात करेंगे फ्रेंड्स फोमिंग।
देखो फोमिंग नाम से ही क्लियर होता होगा आपको कि फोम, फोम का फॉर्मेशन जो हो रहा है, द ऐसी प्रोसेस जिसके अंदर फोम्स बन रहे हैं उसी को हम लोग फोमिंग कह देते हैं, सिंपल सी भाषा में, समझ गए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कह सकता हूँ परफेक्ट डेफिनेशन के साथ कि फोमिंग क्या है कि the production of persistent foam या फिर bubbles in boiler that do not break easily. मतलब कि बॉयलर के अंदर हमारे ऐसे फोम या फिर बबल का बनना जो कि आसानी से ब्रेक नहीं होते हैं, इस पूरी प्रोसेस को ही फोमिंग बोलते हैं, ठीक है। आई थिंक यहाँ तक की चीज क्लियर हो गई होगी। तो ये डेफिनेशन आप याद कर सकते हैं कि एक ऐसी प्रोसेस जिसके अंदर बबल्स और या फिर बोलूं फोम का फॉर्मेशन होना, जो ऐसे बबल्स बनते हैं या ऐसे फॉर्म्स होते हैं जो कि आसानी से ब्रेक नहीं होते हैं, उस पर्टिकुलर चीज को हमने फोमिंग कह दिया है, ठीक है, ओके। आगे बात करते हैं कि क्या-क्या रीजंस हो सकते हैं इसके पीछे, कि like presence of substance like oils which reduces the surface tension. मतलब कि अगर वाटर के अंदर, that is कौन सा वाटर, बॉयलर फीड वाटर के अंदर हमारे ऑयल्स अगर प्रेजेंट रहेंगे तो उसकी वजह से फोमिंग हमको देखने को मिलेगी, ठीक है। मेरे ख्याल से यहाँ तक की चीज क्लियर हो गई होगी। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स की आखिर में प्राइमिंग और फोमिंग में क्या रिलेशन है, तो मैं आपको ये बता देता हूं कि प्राइमिंग और फोमिंग दोनों एक साथ देखने को मिलती है हमको वाटर के अंदर, ठीक है। तो वही पॉइंट मैंने यहाँ पर आपके लिए नोट डाउन किया है कि occurrence priming and foaming often, often, uh, often occurs together, मतलब एक साथ ये फिनोमिना होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स की की कंसर्न क्या है कि both result in the wet steam, either priming की बात करो या फिर फोमिंग की बात करो, दोनों में क्या होता है, वेट स्टीम का जनरेशन होता है, जो कि एक प्रकार से डिपोजिशन क्रिएट कर देता है डिसॉल्व्ड सॉल्ट्स का अलग-अलग पार्ट्स के ऊपर, जो बॉयलर का पार्ट्स होते हैं उसके ऊपर, ठीक है। तो यहाँ तक की बातें मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी। अब बात करें क्या ऑब्जेक्शन है हमको प्राइमिंग और फोमिंग से रिलेटेड, तो पहली बात यह है कि दोस्तों इंपैक्ट ऑन इक्विपमेंट। मानो क्या होगा, प्राइमिंग और फोमिंग कंटिन्यूअसली हमारे ये जैसे बॉयलर था, इस बॉयलर से यहाँ पर स्टीम निकल रहा था, ठीक है। ये स्टीम के साथ क्या है दोस्तों, इसके अंदर कुछ वाटर ड्रॉपलेट्स है या फिर बबल्स है, ये टरबाइन पर जा रहे हैं, ये मानो ये टरबाइन है, तो कंटिन्यूअस क्या होगा फ्रेंड्स, ये हमारा क्या इक्विपमेंट एक प्रकार का टरबाइन, तो इसके ऊपर इंपैक्ट आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर सॉल्ट का डिपोजिशन बढ़ते जाएगा। क्या हो जाएगा, सॉल्ट का डिपोजिशन होता है, सॉल्ट, ठीक है। तो सिंपल सी भाषा में अगर कहें तो प्राइमिंग और फोमिंग की वजह से हमारे इक्विपमेंट्स के ऊपर इंपैक्ट आता है, जैसे कि डिपोजिशन ऑफ सॉल्ट, जो भी हमारा टरबाइन रहेगा उसके ऊपर क्या करेंगे, सॉल्ट का डिपोजिशन हो जाएगा, जिससे कि उसका वेट बढ़ते जाएगा। क्या, ब्लेड्स का वेट बढ़ेगा और सॉरी जैसे जैसे ब्लेड्स का वेट बढ़ेगा वहां पर उसकी एफिशिएंसी कम हो जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स मशीनरी डैमेज, तो salt deposit reduces the life, uh, of steam powered machine. देखो सॉल्ट का डिपोजिशन अगर होगा हमारे किसी भी मशीन के पार्ट के ऊपर तो वो वहाँ पर उसकी लाइफ को रिड्यूस कर देगा, ठीक है। साथ में मशीन को डैमेज तो कर ही रहा है, मतलब उसकी लाइफ रिड्यूस हो रही है। ऑपरेशनल डिफिकल्टी भी वहाँ पर देखने को मिलती है कि water column height becomes difficult to जज। अगर वहाँ पर प्राइमिंग और फोमिंग का फॉर्मेशन हो रहा है तो हम एक प्रॉपर तरीके से जो वाटर की जो हाइट रहेगी उसको नहीं पता कर सकते, बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक्चुअली में आपको लगेगा कि ये स्टीम है लेकिन स्टीम के साथ साथ वाटर भी वहाँ पर रहता है, तो आप वाटर की हाइट पता नहीं कर पाएँगे और ये एक कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम बन जाता है बॉयलर प्रेशर को मेंटेन करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स कि कैसे हम प्रे-, अ, प्राइमिंग से बच सकते हैं या प्राइमिंग को कैसे कम किया जा सकता है, तो इसके रीजंस ये है कि दोस्तों आप मैकेनिकल स्टीम प्यूरिफायर लगा दो। कहां पर? Fitting, uh, purifier to filter out the steam. जैसे कि यहां से स्टीम अगर मेरी जा रही है तो इस जगह मैं क्या करूँगा, फिल्टर लगा देता हूं, तो ये अभी टरबाइन पे डायरेक्ट नहीं जाएगी, तो यहाँ से हम लोग प्राइमिंग को थोड़ा सा रोक सकते हैं। मतलब ऐसा समझिएगा आप कि मैकेनिकल स्टीम प्यूरिफायर, जैसे कि हम लोग फिल्टर लगाते हैं वाटर को फिल्टर करने के लिए, ऐसे आप स्टीम प्यूरिफायर लगा दो जिससे कि वेट स्टीम नहीं रहेगी, और अगर वेट स्टीम नहीं रहेगी तो हमारा क्या होगा, डैमेज कम हो जाएगा। कंट्रोल स्टीम रेट, स्टीम का जो रेट है, जनरेशन रेट, उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं, that is avoid rapid change in the steam rate. जिसे पहले 5 था एकदम से सडन 10 नहीं कर देना है आपको, ठीक है, जनरली ये 5 की रेंज में आपको रखना है। तो रैपिड चेंज आपको अवॉइड करना है, सडन चेंज अवॉइड करना है। वाटर लेवल, तो आपको वाटर लेवल कम मेंटेन रखना है, that is maintain low water level in the boilers, ठीक है। तो ये कुछ फिर वाटर ट्रीटमेंट, तो आप वहाँ पर क्या करेंगे, एफिशिएंट सॉफ्टनिंग या फिर filtration of boiler feed water का यूज करें। मैंने आपको बताई थी क्या रिक्वेसाइट्स होती है बॉयलर फीड वाटर की, वैसा वाटर आप यूज करेंगे तो उसकी वजह से भी यहाँ पर हमारा प्राइमिंग प्रिवेंट हो जाता है, ठीक है। देखो बेसिक से पॉइंट से ज्यादा इन पे लोड देने की जरूरत नहीं, इसलिए मैं जल्दी जल्दी आपको ये सब बता दे रहा हूँ। बस आपको इनको पॉइंट्स को ध्यान में रखना है और एग्जाम में लिख के आ जाना है, आपको पूरे मार्क्स मिल जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स की प्रिवेंशन ऑफ फोमिंग, आखिर में फोमिंग को कैसे बचाया जा सकता है, तो फोमिंग को हम एंटी फोमिंग, अ, केमिकल्स यूज करके, अ, प्रिवेंट कर सकते हैं, ठीक है। एंटी फोमिंग केमिकल्स का यूज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर बात करें add chemicals such as castor oil to break up the foams, castor oil का यूज कर सकते हैं जिससे कि हमारे फोम्स का फॉर्मेशन बंद हो जाएगा या बबल्स नहीं बनेंगे, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स ऑयल और फोमिंग एजेंट रिमूवल, जो भी हमारे वाटर के अंदर ऑयल या फिर जिनकी वजह से फोम बन रहा है ऐसे एजेंट को रिमूव करवा दो, ठीक है। जैसे ये कैसे रिमूव होगा, ये इसके अंदर आप कंपाउंड लाइक सोडियम एल्यूमिनेट डाल दो, जिससे कि क्या होगा, ये हमारे जो भी ऑयल रहेगा वाटर के अंदर उसको रिमूव कर देगा, ठीक है।
नेक्स्ट अगर बात करें फ्रेंड्स कि समरी क्या-क्या, हमने क्या-क्या बात करी आज के इस वीडियो के अंदर, तो हमने बात करी सबसे पहले priming एंड foaming कि प्राइमिंग और foaming क्या होता है। अब ध्यान दीजिएगा, priming involves carry over of the water with the steam, मतलब प्राइमिंग और foaming में क्या होता है, प्राइमिंग में क्या होता है कि स्टीम के साथ साथ वाटर भी चले जाता है, ठीक है, सिंपल सी भाषा में ये बात करी हमने। Foaming refers to the formation of persistent foam and the bubbles, और foaming में क्या होता है कि वहां पर हमारे बबल्स या फिर फोम का फॉर्मेशन हो रहा है जो कि आसानी से ब्रेक नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये हमने बात करी थी प्राइमिंग और foaming की। फिर हमने बातचीत करी कॉजेस की कि क्या-क्या कॉजेस हो सकते हैं। तो both results from the dissolved solids, water के अंदर जो भी डिसॉल्व्ड सॉलिड्स रहेंगे या फिर ऑयल्स रहेगा या फिर रैपिड स्टीम प्रोडक्शन होगा, इनकी वजह से हमको प्राइमिंग और foaming देखने को मिलती है। प्रिवेंशन क्या है फ्रेंड्स, तो मैकेनिकल स्टीम प्यूरिफायर लगा दो, प्रॉपर वाटर ट्रीटमेंट कराओ, या फिर कोई एंटी foaming केमिकल्स आप उसके अंदर मिक्स कर दो, जिससे कि आपका प्राइमिंग और foaming जो है क्या रुक जाएगा। तो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से क्लियर हुआ होगा कि आपको प्राइमिंग और foaming क्या होते हैं, क्या इनके कॉजेस है और कैसे इनको प्रिवेंट किया जाता है। I hope video अच्छी लगी होगी, आपका टॉपिक क्लियर होगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। एंड पीपीटी डाउनलोड करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.